अक्सर हम ग्रहण लगने पर कुछ समय के लिए खाना पीना छोड़ देते हैं, लेकिन भगवान श्री कृष्ण की एक ऐसी चमत्कारी मूर्ति है जिन्हें ग्रहण लगने के बावजूद भी भोग चढ़ाया जाता है, और अगर भोग नहीं चढ़ाया गया तो मूर्ति पतली होने लगती है। दरअसल ये मंदिर केरल राज्य के कोट्टायम जिले में मौजूद है, जिसकी खासियत यह है कि यहाँ विराजमान बाल गोपाल की मूर्ति को बहुत भूख लगती है, इसलिए करीब 1500 साल पुराने इस मंदिर में भगवान श्री कृष्ण को हर दिन 10 बार प्रसाद खिलाया जाता है। और ऐसा कहा जाता है कि भोग में चढ़ाया हुआ प्रसाद धीरे धीरे कम होने लगता है। यही नहीं, ऐसी धार्मिक मान्यता भी है कि जब भगवान ने कंस को मारा था तब उन्हें बहुत ही ज्यादा भूख लगी थी, और इसी वजह से आज भी भगवान की मूर्ति यहां भूख से व्याकुल हो जाती है। और इसीलिए पुजारी के मंदिर को चाबी के साथ साथ कुल्हाड़ी भी दी जाती है, ताकि अगर चाबी से कपाट का ताला ना खुले तो उसे तोड़ा जा सके। वैसे गाइस, क्या आज से पहले आप इस चमत्कारी मंदिर के बारे में जानते थे? और अगर नहीं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा। अगर आप भी टिंडर या बम्बल जैसी डेटिंग एप्स में प्यार ढूंढ रहे हैं तो सावधान हो जाइए, क्योंकि टिंडर या बम्बल पर आपको प्यार करने वाली लैला या फिर है कोई बड़ा स्कैम, ये तो वीडियो देखने के बाद ही पता चलेगा। दरअसल अमेरिका के फिलाडेल्फिया में रहने वाली रबेका का कुछ दिनों पहले ही डिवोर्स हुआ था। एक दिन अचानक उनकी टिंडर प्रोफाइल पर एक अनजान बंदे ने मैसेज किया जो खुद को एक फ्रेंच बिजनेसमैन बता रहा था। समय के साथ साथ दोनों में प्यार बढ़ता चला गया। कुछ दिनों बाद वो बिजनेसमैन रबेका को एक क्रिप्टो करेंसी प्लेटफॉर्म पे इन्वेस्ट करने को कहता है। शुरुआत में रबेका ने उस प्लेटफॉर्म पे हजार डॉलर इन्वेस्ट किए, जिस पर उसे कुछ दिनों बाद ही एक सौ अड़सठ डॉलर का मुनाफा मिल गया। दूसरी बार रबेका ने छह हजार डॉलर इन्वेस्ट किए, जिस पर भी उसे अच्छा खासा मुनाफा मिला। तीसरी बार लालच में आकर रबेका ने जब उसकी पूरी कमाई चार लाख डॉलर इन्वेस्ट कर दी तो इस बार उसे ना तो मुनाफा मिला और ना ही उसके लगाए गए पैसे वापस मिले। यही नहीं, वो बिजनेसमैन बंदा भी रफू चक्कर हो गया, जिसके बाद उसे स्कैम का एहसास हुआ। गाइस, इंडिया में भी टिंडर और बम्बल जैसी एप्स को इस्तेमाल करने वाले बहुत सारे युवा लोग हैं, तो सावधान हो जाइए। इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे Plane Crash के बारे में बताऊंगा जो कि एक मगरमच्छ की वजह से हुआ। लेकिन मगरमच्छ की वजह से Plane कैसे Crash हो सकता है? दरअसल 25 अगस्त 2010 के दिन कोंगो के किंशासा एयरपोर्ट से एक विमान उड़ता है। सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल चल रहा था कि Plane के कैबिन में अचानक से एक मगरमच्छ आ गया। पर यह मगरमच्छ आया कहां से, बताते हैं। लेकिन अचानक से मगरमच्छ को देख के Plane में अफरा तफरी मच गई थी और लोग Plane के कॉकपिट की तरफ भागने लगे, जिसकी वजह से Plane का बैलेंस बिगड़ गया और Plane सीधे Crash कर गया। और इस Crash में पायलट के साथ 20 लोगों की मौत हो गई और सिर्फ एक ही इंसान जिंदा बचा। उसने ही उस दिन पूरे हादसे के बारे में अथॉरिटीज को बताया था। और कुछ दिन बाद जब जांच हुई तो पता लगा कि मगरमच्छ को Plane में बैठा एक पैसेंजर स्मगल करके ले जा रहा था और वो बैग से बाहर निकल गया, जिसकी वजह से यह हादसा हुआ। गाइस, आपको इस घटना के बारे में जानकर कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।